नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं दो सबसे बड़ी अपडेट आपकी परीक्षाओं को लेकर। तो फाइनली उच्च शिक्षा कमेटी ने अपनी रिपोर्ट सौंप दी है राज्य सरकार को। अब राज्य सरकार और यूजीसी फैसला करेंगी, जो फैसला लिया लिया है कमेटी ने उसको लागू करेंगी राज्य सरकार और यूजीसी। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं आज के दो अपडेट्स के बारे में। ये दोनों अपडेट्स आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो यहाँ पर आप फर्स्ट अपडेट देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर जैसे परीक्षा कराए जाने को लेकर उच्च शिक्षा विभाग की कमेटी ने सौंपी रिपोर्ट, फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स को बिना परीक्षा प्रमोट करने का सुझाव। तो यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है वो बिना परीक्षा ही प्रमोट हो सकते हैं। साथ में आप प्रूफ भी देख सकते हो, भरतपुर भास्कर यहाँ पर ग्यारह जून दो हज़ार इक्कीस देख सकते हो। कॉलेज परीक्षा और कॉलेज कैंपस खोलने से पहले स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स का वैक्सीनेशन जरूरी कमेटी। तो दोस्तों एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ, अगर कोई भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी आपके पेपर लेती है, चाहे आप फर्स्ट ईयर से हो, चाहे सेकंड ईयर हो, चाहे फाइनल हो, फाइनल में हो, तो आपके वैक्सीनेशन से पहले आपके पेपर लेना पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि बिना वैक्सीनेशन आपके पेपर नहीं लिए जाएंगे। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो स्टूडेंट जल्दी वैक्सीन लगवा ले, अभी 18 साल वाले 25.48 लाख में से सतहत्तर सौ सतहत्तर हज़ार को ही लगा टीका, यानी मतलब कि न्यूनतम लोगों को ही अभी टीका लगा है दोस्तों। और यहाँ पर आप चाहो तो पढ़ भी सकते हो, जैसे अगर आप फाइनल और सेकंड ईयर के स्टूडेंट है तो सब समय रहते वैक्सीन लगवा ले, क्योंकि समय रहते ही आपको ज़रूरी है वैक्सीन लगवाना। सेकंड ईयर के स्टूडेंट और फाइनल के स्टूडेंट के लिए यहाँ पर देखो बिल्कुल स्पष्ट किया हुआ है कि सेकंड ईयर के और फाइनल ईयर के स्टूडेंट जल्दी ही वैक्सीन लगवा ले, क्योंकि परीक्षा में बैठने के लिए यह जरूरी होने जा रही है। परीक्षा को लेकर बनी कमेटी अपनी रिपोर्ट राज्य सरकार को सौंप दी है। सरकार इस पर जल्द फैसला लेगी। छात्रों की सुरक्षा के लिए कमेटी ने परीक्षाओं और कॉलेज कैंपस खोलने जाने से पहले स्टूडेंट्स का वैक्सीनेशन अनिवार्य करने पर जोर दिया है। तो दोस्तों अगर कॉलेज कैंपस भी खुलेंगे तो बिना वैक्सीनेशन आपको एंट्री नहीं दी जाएगी कॉलेज में। यहाँ पर देख सकते हो ब्रज विश्वविद्यालय के परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर ए के पांडे ने भी इसकी पुष्टि की है। यहाँ पर आगे आप पढ़ सकते हो। और यहाँ पर देखो चिंता अभी सिर्फ छः पॉइंट छः परसेंट को ही लगी वैक्सीन, यानी न्यूनतम लोगों को ही अभी वैक्सीन लगी है, अभी काफ़ी लोग यहाँ पर बाकी है। यहाँ पर वीडियो पॉज करके आप पढ़ लेना। तो चलिए दोस्तों वीडियो पर एंड तक बने रहना, मैं आपको सेकंड अपडेट भी आपको बताता हूँ कि सेकंड अपडेट यहाँ से भी खास होने वाला। जैसे ये न्यूज़पेपर है, जैसे जोधपुर का आज ही का न्यूज़पेपर है ग्यारह जून दो हज़ार इक्कीस, यहाँ पर देख सकते हो वीवी व लॉ कॉलेज को एलएलबी अंतिम वर्ष को इंटरमीडिएट परीक्षा लेना अनिवार्य होगा, यानी लॉ कॉलेजों की जो फाइनल ईयर है उनके एग्जाम होंगे ज़रूर, यहाँ पर देख सकते हो।
साथ में जैसे लीगल रिपोर्टर जोधपुर, यहाँ पर प्रूफ के लिए देख सकते हो जोधपुर का न्यूज़पेपर है। देश भर के विश्वविद्यालयों व लॉ कॉलेजों को एलएलबी अंतिम वर्ष व इंटरमीडिएट की परीक्षा लेना अनिवार्य होगा। हालांकि यह परीक्षा ऑफलाइन ही लेना जरूरी नहीं है, ऑनलाइन या ओपन बुक एग्जाम आदि के जरिए ली जा सकती है। ओपन बुक समझ रहे हो दोस्तों, जैसे मतलब यूनिवर्सिटी से आप एग्जाम पेपर ला सकते हो, उसको लाकर आप घर पर अपने जैसे कुछ दिन दिए जाते हैं आपको, उसको हल कीजिए और हल करने के बाद आपको जाकर अपनी यूनिवर्सिटी में उसको सबमिट या जमा करवा देना है। ऐसे को बोलते हैं ओपन बुक पद्धति। इसके बाद देख सकते हो कौन सा पैटर्न अपनाएं या वीवी वीवी या कॉलेजों में निर्भर करेगा। बार काउंसिल ऑफ ऑफ इंडिया ने यह फैसला इलाहाबाद हाईकोर्ट के पूर्व चीफ जस्टिस गोविंद माथुर की अध्यक्षता में गठित चौदह सदस्यीय उच्च स्तरीय कमेटी की रिपोर्ट के बाद किया है। बार काउंसिल ने देश भर के विभिन्न कॉलेजों व छात्रों से परीक्षा के संबंध में मिले पत्रों के बाद समिति गठित करने का फैसला किया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, वीडियो पॉज करके आप और भी पढ़ सकते हो। तो दोस्तों एक दो चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ। एक तो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट कन्फर्म प्रमोट हो सकते हैं, उनके 90% चांस है प्रमोट होने के। और दूसरा, बिना वैक्सीनेशन चाहे फाइनल ईयर की स्टूडेंट ही क्यों ना हो, बिना वैक्सीनेशन उनका भी एग्जाम नहीं लिया जाएगा दोस्तों। यहाँ पर बिल्कुल कन्फर्म हो रहा है और आपको भ्रमित एक, एक तरह से किसी भी तरह से आपको भ्रमित नहीं होना है। जैसे आए दिन मतलब कि नई नई न्यूज़ आ रही है कि सेकंड ईयर को भी प्रमोट किया जाएगा, वो किया जाएगा, फलाना दिखाना, तो आपको इन पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना। आपको जो भी यहाँ पर आपको वीडियो मिले इस पर आपको ध्यान देना है, क्योंकि मैं आपको बिल्कुल सटीक न्यूज़ बताता हूँ। और साथ ही में दोस्तों, जब तक कोई फाइनल डिसीजन नहीं आता तब तक आप मत मानिए कि आप प्रमोट हो गए या आपके एग्जाम होने वाले हैं, क्योंकि जो यूजीसी है वो ही घोषित करेगी या जारी करेगी कि आपका जो फैसला दिया है उस शिक्षा कमेटी ने, वो ही उसको लागू करेगी। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में। आई होप आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। तो गुड बाय।